ढाई सौ करोड़ की pathaan के लिए शाहरुख खान ने लिए 110 करोड़ और जानिए दीपिका और जॉन को कितना मिला। बताया जा रहा है कि यह फिल्म 250 करोड़ के बड़े बजट में बनी है, यानी इस बड़े बजट की फिल्म को कम से कम 400 करोड़ चाहिए अगर इसको हिट होना है। दोस्तों अगर बात करें हर एक एक्टर की फीस की तो सबसे पहले आती है शाहरुख खान के किंग खान की। तो किंग खान ने अपने इस फिल्म के लिए 110 करोड़ की बड़ी रकम चार्ज की है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अभी एक साउथ की फिल्म आई थी वारिसू, उसमें थलापति विजय, उन्होंने उस फिल्म के लिए भाई 120 करोड़ की बड़ी रकम चार्ज की है। तो भाई सभी हीरो बहुत मोटा पैसा कमाते हैं। अगर बात करें दीपिका और जॉन के भाई साहब, उन दोनों की अगर हम फीस मिला भी दें तो तब भी वो किंग खान से बहुत कम ही होती है। आप जानते हैं कि कल ही pathaan का ट्रेलर आया है और इसने भाई आते ही भाई साहब 10 करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ ले ली है कम एक दिन के अंदर ही अंदर। तो इसमें फीस तो भाई इतनी लेनी बिल्कुल बनती है। तो अगर बात करें जॉन अब्राहम की, तो उन्होंने इस फिल्म के लिए 20 करोड़ की मोटी रकम चार्ज की दोस्तों, सीधे उनकी बैंक में गए हैं। अब बात आती है दीपिका पादुकोण की, तो भाई जिनकी भाई भगवा रंग की बिकिनी और मूव्स और डांस, ओ हो हो भाई साहब, जिसपे इतना तगड़ा बवाल, कंट्रोवर्सीज, बैन, बॉयकॉट, इतना सब हुड़दंग हो रहा है, तो उस एक्ट्रेस ने इस फिल्म के लिए, जी हाँ दोस्तों, दीपिका पादुकोण ने इस फिल्म के लिए 15 करोड़ की बड़ी रकम चार्ज की है। ओ भाई साहब, 110 उसके, 20 इसके, 15 इसके, भाई 150 करोड़ तो यहीं पे हो गए। ओहो भाई साहब, तो अब देखते हैं फिल्म में क्या कमाल कर पाती है थिएटर में। तो मिलते हैं इस मूवी के रिव्यू, अपडेट, कलेक्शन के साथ। तब तक tata, bye bye and take care guys.